नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, सारस्वत इंटरनेशनल एकेडमी में आपका स्वागत है। मैं हूँ जिग्नेश पटेल, विषय हिंदी, धोरण छ। तो दोस्तों, हिंदी पढ़ने से पहले हमें हिंदी भाषा के बारे में थोड़ा बहुत जानना जरूरी है। तो दोस्तों, हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा में एक वोट से यह निर्णय लिया कि हिंदी ही भारत की राष्ट्रभाषा और राज्यभाषा होगी। हिंदी भाषा के बारे में एक अच्छी बात यह भी है कि आप हिंदी जिस तरह बोलते हैं उसी तरह लिखते भी हैं। तो आइए हम पाठ्य पुस्तक की ओर जाते हैं। हमारा पहला पाठ चित्र के आधार पर दिया गया है। पाठ का नाम है दयालु शिकारी। तो आपको पाठ का नाम सुनते ही आश्चर्य होता है कि शिकारी वह भी दयालु। शिकारी प्राणियों के प्रति क्रूर होते हैं। क्रूरता के कारण ही वे पशुओं का शिकार करते हैं। तो आइए हम इस चित्र को देखकर पाठ को समझते हैं। एक शिकारी को मांस खाने की इच्छा हुई। वह जंगल की ओर जाता है और एक हिरनी को देखता है। तो विद्यार्थी मित्रों, हम पहले चित्र में देखते हैं एक हिरनी जंगल में भागती हुई दिखाई देती है और दूसरे चित्र में शिकारी पेड़ के पीछे छिप गया और हिरनी की ओर निशाना साधता है। हम तीसरे चित्र में देखते हैं कि दौड़ती हुई हिरनी जैसे ही निशाने के सीध में आती है, शिकारी ने गोली चलाई। चौथे चित्र में शिकारी को गोली छोड़ने के कारण आवाज सुनकर जंगल के दूसरे हिरन इधर-उधर भागने लगे। पांचवें चित्र में हम देखते हैं कि हिरनी को उसकी टांग में गोली लगी और वह एक पेड़ के नीचे अपने शावक के साथ बैठी है। छठे चित्र में शिकारी हिरनी के पास जाकर देखता है कि उसके उसने एक शावक को जन्म दिया है और हिरनी के पांव में गहरी चोट आई और हिरनी की आंखों में आंसू देखकर शिकारी को दया आ जाती है। सातवें चित्र में शिकारी हिरनी को पशुओं के अस्पताल ले जाता है, वह इलाज कराता है। आठवें चित्र में हम देखते हैं कि शिकारी हिरनी का इलाज कराकर वह जंगल की ओर जाता है। नौवें चित्र में शिकारी ने हिरनी को जंगल में उसके शावक के पास छोड़ दिया और अब वह अपने शावक के साथ मज़े से जंगल में घूम रही है। तो इस चित्रपाठ में पशुओं के प्रति मानवता का कैसा व्यवहार होना चाहिए और संसार में सभी को जीने का अधिकार है, यह बताया गया है। तो विद्यार्थी मित्रों, आज के लिए हम इतना ही देखेंगे। अगले वीडियो में हम प्रश्नोत्तरी करेंगे। जय हिंद, जय भारत।